Hello students, welcome back to my channel. इस video में हम federico Garcia Lorca की एक tragic play को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है Blood Wedding. तो F.G. Lorca ने 1932 में इसे लिखा था एंड मैड्रिड में 1933 में इसे पहली बार परफॉर्म किया गया था। यह एक tragic play है जिसमें एक लड़का एंड लड़की एक दूसरे से प्यार करने के बावजूद एक दूसरे से शादी नहीं कर पाते, एक दूसरे के साथ नहीं रह पाते, क्योंकि एक तो सोसाइटी के नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ होते हैं और इसके अलावा और बहुत सारे कारण होते हैं। इस प्ले को थ्री एक्ट्स में डिवाइड किया गया है, तो आइए इसकी स्टोरी को हम समझते हैं। तो एक्ट वन के सीन वन में बात की गई है एक ब्राइड ग्रूम की, उसका नाम मेंशन नहीं किया गया, सिर्फ उसे ब्राइड ग्रूम लिखा गया है, मीन्स अभी उसकी शादी होने वाली है। वो अपनी मदर से बात कर रहा है कि वो थोड़े टाइम के लिए अपने वाइन यार्ड में जाकर आ रहा है और वहाँ से कुछ ग्रेप्स लेकर आएगा। ग्रेप्स को कट करने के लिए वो नाइफ़ उठाता है तो उसकी मदर उस नाइफ़ को देखकर एकदम से डर जाती है। बात यह है कि ब्राइड ग्रूम के फादर एंड ब्रदर का नाइफ से मर्डर कर दिया गया था। उनकी फेलिक्स फैमिली के साथ एक पुरानी दुश्मनी है और इस दुश्मनी के चलते ही उनकी फैमिली में ये मर्डर हुए थे। तो तभी से उसकी मदर को नाइफ, ब्लेड्स या ऐसी कुछ तीखी चीज़ों से डर लगता है। तो जब भी वो इन चीज़ों को देखती है तो उसे उनकी याद आ जाती है और वो ब्राइड ग्रूम को भी अपनी सेफ्टी के लिए नाइफ वगैरह से दूर रहने की सलाह देती है। तो ब्राइड ग्रूम टॉपिक ही चेंज कर लेता है और वो अपनी मदर से कहता है कि वो बहुत जल्द एक लड़की से शादी करने वाला है। ये सुनकर उसकी मदर खुश होती है और फिर वो अपने वाइन यार्ड में चला जाता है। उसके जाने के बाद उसकी मदर के पास एक नेबर आता है। वो उसे बताता है कि जिस लड़की के साथ ब्राइड ग्रूम शादी करने वाला है उस लड़की की पहले शादी लियोनार्डो फेलिक्स से होनी थी। उन दोनों का बहुत लंबे टाइम तक अफेयर चला था, लेकिन एंड में आकर कुछ कारण से उन दोनों की शादी नहीं हो पाई और लियोनार्डो ने उस लड़की की कज़न से शादी कर ली। तो अब चाहे कैसे भी है, उस लड़की का फेलिक्स फैमिली के साथ रिश्ता तो है, तो इस बात से उसकी मदर को थोड़ा डाउट होता है, बट ब्राइड ग्रूम के समझाने से वो समझ जाती है और उस लड़की से मिलने के लिए तैयार हो जाती है। उस लड़के का भी नाम इस प्ले में मेंशन नहीं किया हुआ, सिर्फ उसे ब्राइड बोला गया है। वैसे इस प्ले में लियोनार्डो को छोड़कर बाकी किसी भी कैरेक्टर का नाम नहीं दिया हुआ। तो यहाँ पे सीन सेकंड स्टार्ट होता है। इसमें लियोनार्डो के बारे में बताया गया होता है। वो अपने काम से घर पे आता है और उसकी वाइफ उसे ब्राइड की मैरिज के बारे में बताती है, क्योंकि वो है तो लियोनार्डो की वाइफ की कज़न ही ना। फिर वो उसे ये भी बताती है कि उसने उसे ब्राइड के फार्म हाउस के पास राइड करते हुए देखा, लेकिन लियोनार्डो इस बात को डिनाई कर देता है और वो कहता है कि मैं तो वहाँ पर कभी गया ही नहीं। तो अब उनके घर में एक लड़की आती है जो आकर उन्हें ब्राइड की वेडिंग के बारे में बताती है। वो बताती है कि ब्राइड ग्रूम ने ब्राइड को बहुत महंगे महंगे गिफ्ट्स दिए। यह सुनकर लियोनार्डो चिढ़ जाता है, क्योंकि वो पहले ही फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज को फेस कर रहा होता है और वो उससे रूडली बात करता है और उसे वहाँ से जाने के लिए कहता है। तो यहाँ पर एक बात सामने आ रही है कि ब्राइड ने लियोनार्डो से शादी करने के लिए इसलिए मना कर दिया था क्योंकि वो इतना अमीर नहीं था कि उसकी ख्वाहिशों को पूरा कर सके। तो एक्ट वन के ही सीन थ्री में बताया गया है कि ब्राइड ग्रूम एंड उसकी मदर ब्राइड के घर में जाते हैं उसे मिलने के लिए, उसे देखने के लिए। ब्राइड अपने फादर के साथ रहती है और ऐसे कहा जाता था कि उसकी मदर उसके फादर के साथ कभी नहीं रहती थी, उसका अलग एक अफेयर चलता था। तो आगे वो सभी एक दूसरे के साथ नॉर्मली बातें करते हैं अपनी प्रॉपर्टी के बारे में, अपनी लैंड के बारे में।
ब्राइड ग्रूम की मदर ब्राइड से कहती है कि एज अ वाइफ ये तुम्हारी ड्यूटी है कि तुम इसे बहुत सारे बच्चे पैदा करके देना।
तो ऐसे नॉर्मली वो बातें वगैरह करके चले जाते हैं। उनके जाने के बाद ब्राइड के पास उसकी एक सर्वेंट आती है। वो उससे कहती है कि जो तुम्हारे लिए वो गिफ्ट्स लाए हैं ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहे हैं, तुम्हें इन्हें खोल कर देखना चाहिए। लेकिन ब्राइड बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, वो मना कर देती है। अपनी वेडिंग से बिल्कुल भी खुश नहीं है। वो सोचती है कि अगर वो एक मैन होती तो उसके पास और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती, शादी के अलावा भी वो और बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ में कर पाती। फिर वो सर्वेंट ब्राइड को बताती है कि मैंने कल रात को लियोनार्डो को देखा था तो विंडो से, वो अपने हॉर्स पे वहाँ पर आता जाता ही रहता है। पहले तो ब्राइड को उसकी बात पे यकीन नहीं होता, लेकिन जब वो उसे खुद देखती है तो फिर उसे यकीन हो जाता है। तो अब एक्ट सेकंड स्टार्ट हो जाता है और उसके सीन वन में ब्राइड एंड ब्राइड ग्रूम की शादी का सीन दिखाया गया है। ब्राइड अपने रूम में अपनी वेडिंग के लिए रेडी हो रही है, लेकिन अभी भी उसको अपनी शादी से कोई भी खुशी नहीं है, क्योंकि जिससे वो प्यार करती थी उससे उसकी शादी हो नहीं पाई और जिससे हो रही है उसको वो प्यार नहीं करती, पसंद नहीं करती। बट वो एक वेल्दी मैन है तो वो उसकी डिज़ायर्स पूरी कर सकेगा, उसे लैविश लाइफस्टाइल दे सकेगा, इसीलिए वो उससे शादी कर रही है। तो सभी गेस्ट से पहले लियोनार्डो वहाँ पर आ जाता है और वो सीधा ब्राइड के रूम में चला जाता है जब वो तैयार हो रही होती है। वो उससे बात करता है और उससे कहता है कि जिससे तुम प्यार नहीं करते उससे शादी करके कोई फ़ायदा नहीं होता। वो भी अपनी वाइफ के साथ बस ऐसे ही रह रहा है, उससे इतना प्यार नहीं करता जितना वो ब्राइड से करता था। लेकिन ब्राइड इन बातों से गुस्से हो जाती है और वो कहती है कि सभी गेस्ट आ रहे हैं तो वो ये शादी करके रहेगी और उसे उस रूम से चले जाने के लिए कहती है। जब वो वहाँ से चला जाता है तो उसकी आवाज़ अभी भी उसके कानों में गूंज रही होती है और उसे वो सारे पल याद आ जाते हैं जो उसने उसके साथ बिताए थे। तो इस सीन के लास्ट में ब्राइड एंड ब्राइड ग्रूम की वेडिंग हो जाती है चर्च में। तो अब सीन सेकंड स्टार्ट होता है जिसमें ब्राइड के घर में अब वेडिंग रिसेप्शन का सीन दिखाया गया है। तो ब्राइड ग्रूम की मदर को लियोनार्डो फेलिक्स को देखकर गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि वो एक फेलिक्स है और उनकी तो उनके साथ पुरानी दुश्मनी है, बट वो कर भी कह सकती थी क्योंकि वो अब उनका गेस्ट था। ब्राइड अपने हस्बैंड के साथ खड़ी है लेकिन फिर भी उसके चेहरे पे कोई खुशी नहीं है। तो अब ब्राइड सबको ये कहती है कि उसे थोड़ा हेडेक है और वो थोड़ा रेस्ट करना चाहती है और अपने रूम में चली जाती है। फिर थोड़े टाइम बाद वो किसी को भी नहीं मिलती और लियोनार्डो की वाइफ सबको ये बता देती है कि लियोनार्डो भी वहाँ पर नहीं है, मीन्स वो दोनों यहाँ से भाग गए हैं। तो अब ब्राइड ग्रूम और उसके साथ कुछ और लोग मिलकर उन दोनों को ढूंढने के लिए वहाँ से निकल पड़ते हैं और यहीं पर एक्ट सेकंड ख़त्म हो जाता है। अब स्टार्ट होता है एक्ट थर्ड। इसके सीन वन में कुछ वुड कटर्स दिखाए गए हैं जो कि फॉरेस्ट में हैं और बात कर रहे हैं कि कैसे ब्राइड फेलिक्स के साथ भाग गई। वो चाहते हैं कि अब चांद ना निकल आए वरना उसकी रोशनी से वो दोनों पकड़े जाएंगे। अभी अंधेरा है और वो लोग छिपे हुए हैं और अगर मूनलाइट वहाँ पे पड़ेगी तो ऑब्वियसली वो लोग पकड़े जाएंगे। तो आगे बात की गई है मून की। मून को पर्सोनिफाई किया गया है as a human being. Personification एक लिटरेरी डिवाइस होता है जिसमें एक नॉन लिविंग थिंग को एक लिविंग थिंग के जैसे बताया जाता है या फिर उस नॉन लिविंग थिंग को ह्यूमन क्वालिटीज़ दी जाती हैं। तो यहाँ पे मून को पर्सोनिफाई किया गया है और उसे एक वुड कटर बताया गया है। तो मून गाना गाकर ये बताता है कि वो खुद तो अकेला है तो वो इन लोगों को भी साथ नहीं रहने देगा, वो अपनी मूनलाइट इन पे डालेगा ताकि ये लोग पकड़े जाएं। उसके बाद एक ओल्ड विमेन की बात की गई है, वो रिप्रेजेंट करती है डेथ को। ये भी ब्राइड एंड लियोनार्डो को इकट्ठे नहीं होने देना चाहती। तो जब ब्राइड ग्रूम अपनी वाइफ को ढूंढते हुए यहाँ तक आता है तो ये ओल्ड वुमेन उन्हें डायरेक्ट करती है कि वो दोनों वहाँ पर छिपे हैं। उधर ब्राइड लियोनार्डो से कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में नहीं रहना, या तो तुम मुझे अकेले छोड़कर चले जाओ या फिर मुझे सुसाइड कमिट करने दो। लेकिन लियोनार्डो के समझाने से वो शांत हो जाती है। तो अब एक्ट थर्ड का सेकंड सीन है जो कि इस प्ले का लास्ट सीन है। तो ये सीन है ब्राइड के घर का। वहाँ पे थ्री गर्ल्स खेल रही हैं और वो सोच रही हैं कि एकदम से सब कहाँ चले गए, वापस घर क्यों नहीं आए। तो वही बेगर वुमेन उन्हें बताती है कि लियोनार्डो एंड ब्राइड ग्रूम की डेथ हो चुकी है। तो हुआ ये था कि ब्राइड के चक्कर में लियोनार्डो एंड ब्राइड ग्रूम की फ़ाइट हो गई थी और लियोनार्डो ने नाइफ से ब्राइड ग्रूम का मर्डर कर दिया था। तो ये वही नाइफ था जिससे ब्राइड ग्रूम की मॉम को डर लगता था और फिर से एक फेलिक्स ने उनकी फैमिली मेम्बर को मार दिया था। जो जो वो सोचती थी वो सब उसके डर सच हो गए थे। तो अब ब्राइड भी उसके घर वापस आती है, वो उसके दुख में रोना चाहती है पर उसे ब्राइड ग्रूम की मदर के गुस्से का सामना करना पड़ता है और उसका गुस्सा होना भी बनता था क्योंकि ये सब कुछ ब्राइड की वजह से हुआ था। फिर ब्राइड कहती है कि वो भी बहुत मजबूर थी और उसे अपने किए का पछतावा है, इसलिए वो भी मॉर्न करना चाहती है। तो मदर उसे ये करने की परमिशन तो देती है पर उसे वो घर में एंटर नहीं होने देती, वो उसे डोर पे ही खड़े रहने को कहती है। तो यहीं पर इस प्ले की स्टोरी होती है ख़त्म। अगर आपको ये समझ में आई हो तो प्लीज़ video को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।